हलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल टॉप जानकारी पर। आज हम आप सभी को इस वीडियो में बताने वाले हैं मध्य प्रदेश की राजनीति में भूचाल मचाने वाले ज्योतिरादित्य सिंधिया कितनी संपत्ति के मालिक है और उनके महल की खासियत के बारे में। दोस्तों, ज्योतिरादित्य सिंधिया 2019 के लोकसभा चुनाव में मध्य प्रदेश के सबसे अमीर प्रत्याशी थे। सिंधिया राजवंश की संपत्ति कितनी है, इसका अंदाजा लगाना तो मुश्किल है, लेकिन इसे चालीस हजार करोड़ रुपए का बताया जाता है। सिंधिया ने 2014 की लोकसभा के दौरान जो हलफनामा दिया था, उसके मुताबिक उनके पास 32 करोड़ चौसठ लाख चार सौ बारह रुपए संपत्ति है। उनके पास एक पैतृक बी एम डब्ल्यू कार भी है। ज्योतिरादित्य की संपत्ति और उनकी जीवनशैली सपनों जैसी ही है। वह 400 कमरे वाले शाही महल में रहते हैं। सन 1874 में बनकर तैयार हुए इस राजमहल का नाम जयविलास पैलेस है। आपको बता दें कि 400 कमरे वाले शाही महल में 40 कमरों में म्यूजियम, जबकि महल की सीलिंग पर सोने जड़े हुए हैं। इस भवन की कीमत करीब 200 मिलियन डॉलर बताई जाती है। सिंधिया का ग्वालियर का जयविलास पैलेस बारह लाख चालीस हजार सात सौ इकहत्तर वर्ग फीट क्षेत्र में फैला हुआ है। इस महल का वैभव पूरे भारत में मशहूर है। इसकी दीवारों पर सोने से पेंट किया गया है। इसकी खासियत ऐसी है कि आप भी दांतों तले अंगुली चबा जाएं। राजसी वैभव से भरे इस महल में भोजन परोसने के लिए चांदी से बनी ट्रेन चलती है। 3500 किलो चांदी के झूमर है। इस चालीस हजार की संपत्ति में उनके कई शहरों में बने हुए पैलेस और जमीनें शामिल हैं। लोकसभा चुनाव में सिंधिया ने गुना शिवपुरी संसदीय क्षेत्र से अपना नामांकन भरा और इस दौरान दिए शपथ पत्र में सिंधिया ने खुलासा किया है कि सिंधिया के पास पैतृक संपत्ति में 40 एकड़ में फैला ग्वालियर का जयविलास पैलेस है। इसके अलावा महाराष्ट्र में श्री गोंडा में 19 एकड़ और लिम्बन गांव में तिरपन एकड़ जमीन है। इसके साथ ही रानी महल, हिरनवन कोठी, रकेट कोर्ट, शांति निकेतन, छोटी विश्रांति, विजय भवन, पिकनिक स्पॉट, बूट बंगला, रेलवे कैरेज घंटी घर, इलेक्ट्रिक पावर हाउस, रोशनी घर आदि रिहायशी संपत्तियां हैं। इन संपत्तियों की बाजार कीमत दो अरब सत्तानवे करोड़ अड़तालीस हजार पाँच सौ रुपये है। दोस्तों, यह थी जानकारी ज्योतिरादित्य सिंधिया जी की संपत्ति के बारे में। अगर आप सभी को जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक करना व शेयर करना ना भूलें और साथ ही साथ आपके अपने चैनल टॉप जानकारी को सब्सक्राइब करना ना।